नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल exam tracker में। आज हम इस वीडियो में 8 नवंबर से 14 नवंबर 2022 तक के Weekly Current Affairs को कवर करेंगे। साथ में प्रत्येक क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट को भी जानेंगे। दोस्तों, मैं वीडियो के अंत में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों, आपने पूरा वीडियो ध्यान से देखा तो उस क्वेश्चन का जवाब भी आप अच्छे से दे पाएंगे। और साथ में आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो के प्रत्येक क्वेश्चन का pdf पाना चाहते हैं तो हमारे नीचे गए, दिए गए लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको वीडियो का pdf भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी किए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, किसने डिजिटल चालू खाता लॉन्च किया है? तो शुरू किया है चेकबुक ने। चेकबुक ने छोटे व्यवसायियों के लिए डिजिटल चालू खाता लॉन्च किया है, जिसमें मोबाइल से वे खाता खुलवा सकते हैं। इस तरह से इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, हाल ही में देश के पहले मतदाता का निधन हो गया है, उनका क्या नाम है? तो थे श्याम शरण नेगी। दोस्तों, मैं पिछले वीडियो में आपको बताया था, पिछले सप्ताह के वीडियो में, कि श्याम शरण नेगी ये भारत के पहले मतदाता हैं जिन्होंने पोस्टल बैलेट से हिमाचल प्रदेश विधानसभा का वोट किया था और उसी के बाद इनकी मृत्यु हो गई। ठीक है, तो इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इनकी उम्र 106 वर्ष है, ये आपको ध्यान देना है, भारत के पहले मतदाता थे। तो इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, आईएएफ और आरएसएएफ के बीच वार्षिक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण कहाँ शुरू हुआ है? तो ये शुरू हुआ है पश्चिम बंगाल में। दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स और रॉयल सिंगापुर एयरफोर्स के बीच संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण शुरू हुआ है, जो कि पश्चिम बंगाल में यह संपन्न हुआ है। तो दोस्तों, इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे वर्ष 2022-23 के लिए श्रीलंका भारत सोसाइटी का अध्यक्ष चुना गया है? तो चुना गया किशोर रेड्डी को। आपको इमेज में किशोर रेड्डी दिख रहे होंगे। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, किशोर रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में राष्ट्रीय हाल ही में राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो आपका मनाया गया है 7 नवंबर को। प्रत्येक 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है। यह दोस्तों कैंसर की पहचान और उसके निदान के रोकथाम के लिए, जागरूकता बढ़ाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी की उपलब्धियों और विरासत पर लिखी गई दो पुस्तकों को का विमोचन हुआ है। तो ये हुआ है दोस्तों दुबई में। कहाँ पर? दुबई में। याद रखिएगा, कौशल विकास एवं उद्यमिता राज्य मंत्री जो है राजीव चंद्रशेखर, राजीव चंद्रशेखर ने ही दो पुस्तकों का विमोचन दुबई में किया है। एक कैलेंडर वर्ष में एक हजार टी ट्वेंटी रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो बने हैं सूर्य कुमार यादव। आपको इमेज में दिख रहे होंगे सूर्य कुमार यादव। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियाई हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो एशियाई महासंघ के, एशियाई हॉकी महासंघ के अध्यक्ष बने हैं आपके तैयब इकराम। तैयब इकराम ये पाकिस्तान के हैं। ठीक है, इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो बने हैं किशोर कुमार बासा। किशोर कुमार बासा राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बने हैं। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमोद भगत ने B W F B W F para badminton championship में कौन सा पदक जीता है? तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन में जो है प्रमोद भगत ने स्वर्ण पदक जीता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हाल ही में विश्व रेडियोग्राफी दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है आठ नवंबर को। प्रत्येक आठ नवंबर को रेडियोग्राफी दिवस मनाया जाता है। रेडियोग्राफी के जो मेडिकल में यूज है उसके जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष आठ नवंबर को रेडियोग्राफी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ कहाँ पर आसियान भारतीय स्मारक शिखर सम्मेलन में भारत का नेतृत्व करेंगे? तो ये करेंगे कंबोडिया में। कहाँ पर? कंबोडिया में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, कंबोडिया। ध्यान दीजिएगा, आसियान, आसियान का पूरा नाम होता है association of South East Asian nation. Next question है थर्टीन है, स्केचर्स इंडिया किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो स्केचर्स इंडिया ने कृति सेनन को, कृति सेनन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। आपको इमेज में कृति सेनन दिख रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ पर तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गोवा में। कहाँ पर? गोवा में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, गोवा। तो दोस्तों यहाँ गोवा आया है तो गोवा के राजधानी है पणजी, मुख्यमंत्री है प्रमोद सावंत और राज्यपाल हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई। तो इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो विधि आयोग के अध्यक्ष रूप में ऋतुराज अवस्थी को, ऋतुराज अवस्थी को चुना गया है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऋतुराज अवस्थी। आपको इमेज में ऋतुराज अवस्थी दिख रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसएमए के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? जीएसएमए के उपाध्यक्ष बने हैं गोयल विट्ठल, गोयल विट्ठल। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, गोयल विट्ठल। तो जीएसएमए का पूरा नाम होता है global system of mobile communication association, ठीक है, global system of mobile communication association. तो इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, गोयल विट्ठल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, किसने बाढ़ का पूर्वानुमान लगाने के लिए फ्लूड हब मंच लॉन्च किया है? तो किया है गूगल ने, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टाइप का, ठीक है, फ्लड हब नामक मंच तैयार किया है जो बाढ़ का पूर्वानुमान लगाएगा। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय कानून सेवा दिवस कब मनाया गया है? तो राष्ट्रीय कानून सेवा दिवस प्रत्येक नौ नवंबर को मनाया जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रत्येक व्यक्ति को कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए प्रत्येक नौ नवंबर को कानूनी सेवा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, किसने winning the inner battle, inner रहेगा, इनर बैटल नामक पुस्तक लिखी है? तो ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर शेन वाटसन ने विनिंग द इनर बैटल नामक पुस्तक लिखी है। इस पुस्तक का पूरा नाम है winning the inner battle, bringing the best version of you to cricket. Next question है, हाल ही में 9 नवंबर को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है उत्तराखंड का। उत्तराखंड का जो स्थापना हुआ था 9 नवंबर सन 2000 को उत्तर प्रदेश के 13 जिलों को काट करके अलग करके यह राज्य बनाया गया था। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर 21 है, भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण किस मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है गृह मंत्रालय द्वारा। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 22 है, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने देश के कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो ये लिए हैं पचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश बने हैं जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़। तो इनको शपथ दिलाई है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा पचासवें नंबर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहाँ लगाई गई है? तो दुनिया की पहली वैदिक घड़ी लगाई गई है उज्जैन में। कहाँ पर? उज्जैन पड़ता है मध्य प्रदेश में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, उज्जैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, हाल ही में शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है दस नवंबर को। प्रत्येक दस नवंबर को शांति और विकास के लिए जो विज्ञान का योगदान है उसको जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक दस नवंबर को शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा योजना को अनावरण किया है? तो किया है गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने। इस तरह से इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, एडिडास कंपनी के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है ब्योर्न गुल्डेन को। किसको? ब्योर्न गुल्डेन को। आपको इमेज में दिख रहे होंगे ब्योर्न गुल्डेन। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी कौन करेगा? तो 2023 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी करेगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के चार जिलों में इसका आयोजन किया जाएगा। वह जिले हैं लखनऊ, गोरखपुर, वाराणसी और नोएडा। याद रखिएगा, लखनऊ, गोरखपुर, वाराणसी और नोएडा। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, all India rubber industries association के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो all India rubber industries association के अध्यक्ष बने हैं रमेश केजरीवाल। रमेश केजरीवाल। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, रमेश केजरीवाल। आपको इमेज में रमेश केजरीवाल दिख रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, हाल ही में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है ग्यारह नवंबर को। प्रत्येक ग्यारह नवंबर को भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद की जयंती पर ग्यारह नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी है, नवी टेक्नोलॉजी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो बनाया है एम एस धोनी को। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा, M S Dhoni. Next question है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कौन सा बना है? तो बना है टसीगंज। टसीगंज याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में पड़ता है। इसकी ऊंचाई कुल है पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फीट। याद रखिएगा पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फीट ऊंचाई पर टसीगंज मतदान केंद्र दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र बना है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, अरुणा मिलर किस अमेरिकी राज्य के उपराज्यपाल पद संभालने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बनी है? तो बनी है मैरीलैंड की, मैरीलैंड की। आपको अरुणा मिलर इमेज में दिख रहे होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, हाल ही में लोक सेवा प्रसारण दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है बारह नवंबर को। याद रखिएगा, प्रत्येक बारह नवंबर को लोक सेवा प्रसारण दिवस मनाया जाता है। यह मनाया जाता है दोस्तों क्योंकि बारह नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने ऑल इंडिया रेडियो पर विस्थापित भारतीयों को संबोधित किया था, उसीलिए प्रत्येक बारह नवंबर को लोक सेवा प्रसारण दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, नीरज चोपड़ा किस देश के फ्रेंडशिप एम्बेसडर बने हैं? तो बने हैं स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर नीरज चोपड़ा। आपको नीरज चोपड़ा इमेज में दिख रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, किसने फिट इंडिया स्कूल सप्ताह के शुभंकर तूफान और तूफानी का शुभारंभ किया है? तो किया है पीवी सिंधु ने। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पीवी सिंधु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, हाल ही में R I L Reliance industry limited ने किस राज्य में भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित करेगा? तो करेगा तमिलनाडु में। कहाँ पर? तमिलनाडु में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। तो तमिलनाडु दोस्तों, तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है, मुख्यमंत्री है एम के स्टालिन और राज्यपाल है R N Ravi. Next question, question number thirty seven है, ग्रेग बार्कले को कितने साल के लिए आईसीसी का अध्यक्ष पुनः निर्वाचित किया गया है? तो ग्रेग बार्कले पहले से ही आईसीसी के अध्यक्ष थे, इन्हें फिर पुनः दो साल के लिए अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया है। तो इनको सर्वसम्मति से दो साल के लिए आईसीसी का अध्यक्ष चुना गया है। तो आईसीसी दोस्तों, आईसीसी का स्थापना था उन्नीस सौ नौ में और इसका मुख्यालय है दुबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ पर केम्पेगौड़ा की एक सौ आठ फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो किए हैं बेंगलुरु में। कहाँ पर? बेंगलुरु में। याद किया, बेंगलुरु जो शहर है उसके निर्माणकर्ता थे केम्पेगौड़ा, तो उनकी एक सौ आठ फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण प्रधानमंत्री मोदी किए हैं बेंगलुरु में ही। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। अब हम लोग पिछले सप्ताह के सवाल का आंसर जान लेते हैं। तो पिछले सप्ताह में मैं आपसे क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा भारतीय क्रिकेटर दुनिया का नंबर वन बल्लेबाज बना है, तो बने हैं सूर्य कुमार यादव। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। अब आपके लिए आज का जो सवाल है, नवी टेक्नोलॉजी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? दोस्तों ये चार ऑप्शन है, अगर आपने पूरा वीडियो ध्यान से देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन का जवाब बड़े ही आराम से दे पाएंगे। दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है। तो ये था हमारा आज के Weekly Current Affairs का वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। साथ में इसी तरह के इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो पाने के लिए exam tracker चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे ही बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।